Hi friends, welcome to my channel, my DIY Diaries. Today I am making a decorative mirror. So without further ado, let's get into the video. At first, यहाँ पे मैंने एक cardboard लिया है और एक राउंड mirror लिया है। मुझे cardboard के ऊपर ऐसा सेम डिज़ाइन ड्रॉ करना है। ड्राइंग को परफेक्ट बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कॉम्पास और रूलर का इस्तेमाल किया है। Diameter of the mirror is 12 centimetre, so मैंने 6 सेंटीमीटर का रेडियस बना के मैं यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ कर लेती हूँ। यहाँ पे मैं एक और एक सर्कल ड्रॉ कर रही हूँ which is little bit bigger than the previous one. अभी मैं सर्कल का मिडिल लाइन ड्रॉ कर रही हूँ। I have separated the circle in 4 quarters. The way I have drawn the picture on the cardboard, you can follow the instructions or the steps through the video. मेरी ड्राइंग अब कंप्लीट हो गई है। अभी मैं क्राफ्ट नाइफ की मदद से the outer line को मैं पूरा कट कर लूँगी। उसके बाद जो मिडिल का जो सर्कल है उसे भी मैं कट कर लेती हूँ। मैंने ऐसे 3 पीसेस कट किया है और 2 का मैंने सर्कल कट किया है, एक को मैंने ऐसे छोड़ दिया है। Now PVA glue की मदद से मैं इन दोनों कट पीसेस को स्टिक कर लेती हूँ। I am using masking tape here to seal the inner side of the circle.
उसके बाद मैं इस पीसेस को जो मैंने सर्कल जिसका मैंने सर्कल कट नहीं किया था उसके साथ स्टिक कर दूंगी। उसके बाद सारे एजेस को मैं मास्किंग टेप के मदद से सील कर दूंगी। Here I am applying homemade texture paste जो मैंने PVA glue और प्लास्टर ऑफ पेरिस को मिक्स करके बनाया है। टेक्सचर पेस्ट अप्लाई करने के बाद आपको इसको रख देना है ड्राई होने के लिए। Overnight will be fine. Now I am creating some borders because I gonna do some clay work on it. मैंने यहाँ पे एयर ड्राई क्ले लिया है and then I am creating some borders. आप देख सकते हो video में मैंने कैसे बॉर्डर्स को क्रिएट किया है। इस क्ले वर्क को स्मूथ करने के लिए आप पानी का इस्तेमाल ज़रूर करें if it's needed. Now I have taken one ice cream stick जिसकी मदद से मैं बॉर्डर्स के ऊपर कुछ डिज़ाइन क्रिएट करूँगी।
Design हो जाने के बाद आपको इसको रख देना है ड्राई होने के लिए। ओवरनाइट रखने के बाद आप इसके ऊपर फिर से काम कर सकते हो। Next day when I saw these things, my heart was broken. I have seen so many cracks on the border. I don't know what to do. Then I thought, let me fix those cracks first, then again I can start my work. I try to fix it as much as I can. I don't know why it's happened. I think the clay wasn't good enough. So now let's move on to my next process. Here I am going to create some flowers. So let's follow the video and you see how I am creating those beautiful flowers. Here I am making my own design. If you like the design, you can make the same or else you can make your own. मेरा कोई प्लान नहीं है मैं क्या बना रही हूँ, जो भी मुझे अभी मेरे मन में जो आ रहा है मैं वही बना रही हूँ। So you can follow the video to make the same pattern. To make this flower, I have used clay cutter and I am separating the petals now.
अभी ये पूरा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाने के बाद आपको इसको ड्राई होने के लिए रख देना है। ड्राई होने के बाद जो थोड़ा सा सैंड पेपर से मुझे यहाँ पे थोड़ा सा स्मूथ करना पड़ा, क्योंकि जो मेरे क्रैक्स हुए थे उसके ऊपर जो रफ सरफेस थे उसको मैंने रिमूव कर दिया। मेरे थोड़े से क्रैक्स आए थे, इसीलिए मैंने यहाँ पे white acrylic paint as a primer use कर रही हूँ, but you can skip this step. Here I have chosen that golden sun bright yellow color. Now let's paint. ये पूरा पेंट ड्राई हो जाने के बाद अभी फिंगर tips के मदद से मैं यहाँ पे वाइट एक्रेलिक पेंट यूज़ कर रही हूँ। मुझे इसको थोड़ा सा पुराना सा ओल्ड सा लुक देना है, तो मुझे ये process ठीक लगा, तो I am using this white acrylic paint to give a old look. अब बारी आती है गोल्डन एक्रेलिक पेंट की। मैं सेम process फॉलो करके डिज़ाइन को थोड़ा सा हाईलाइट करने के लिए यहाँ पे गोल्ड एक्रेलिक पेंट यूज़ कर रही हूँ। Basically you can play with this process until unless you are happy. So मैं यहाँ पे <laughs> करते जा रही थी जब तक मुझे सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रही थी। So you can carry on until unless you are satisfied. मैं यहाँ पे ऑल पर्पस ग्लू यूज़ कर रही हूँ मिरर को स्टिक करने के लिए, और मैंने हॉट ग्लू गन का भी इस्तेमाल किया है।
अभी मैं बैक साइड पे can open करने के लिए जो रिंग्स आता है वो मैं स्टिक कर रही हूँ। At the end, don't forget to apply clear varnish, which is very necessary to restore the color. ये video थोड़ा सा लंबा हो गया। I hope you like the process. मुझे ज़रूर बताना आपको कैसा लगा। If you like the video, please do like, comment and share, and don't forget to subscribe to my channel, and please do press this bell button. So my DIY Diaries is signing off today. I see you in my next video. Till then, bye bye.